हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ image se pdf kaise बनाते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा बहुत यूज़ में होता है कि कोई इमेज आपके पास पड़ी है, उसको आपको पीडीएफ बनाना है, कहीं डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, क्योंकि पीडीएफ में आप डॉक्यूमेंट को आसानी से अपलोड कर सकते हैं। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि किसी भी image se pdf kaise बनाते हैं, और वो भी एक इंडियन ऐप के थ्रू। इससे पहले हो सकता है आप कैम स्कैनर वगैरह यूज़ करते रहे होंगे। आज जिस ऐप के थ्रू मैं बताने जा रहा हूँ उसका नाम है कागज़ स्कैनर। कागज़ स्कैनर जो ऐप है बहुत ही बढ़िया ऐप है। इस ऐप की लिंक मैं आपको दे दूंगा। आइए देखते हैं इसको करते कैसे हैं। हेलो एवरीवन, तो देखिए इसको करना कैसे है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। कागज़ स्कैनर नाम से वो एप्लीकेशन है, इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। इस तरह से आपको कुछ आइकन दिखेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कागज़ स्कैनर लिखा हुआ है। इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास विंडो एक खुल के आ जाएगी और ये देख सकते हैं आप बहुत सारे पीडीएफ मैंने ऑलरेडी बनाकर इसमें रखे हुए हैं और जब भी चाहें इनको हम लोग सेंड कर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात है, इसको हम लोग अपने हिसाब से नाम भी एडिट कर सकते हैं कि इस पीडीएफ फाइल का नाम क्या है। तो बहुत आसानी से इसको हम लोग कर सकते हैं और इसको आसानी से देखिए शेयर ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से हम किसी को शेयर भी कर सकते हैं। तो आइए देखते करते कैसे हैं इसको। सपोज आपके पास कोई फाइल पहले से पड़ी है तो आपको बस प्लस पे क्लिक करना था और जैसे ही देखिए यहाँ पर बहुत सारी फाइलें दिखाई दे रही हैं। यहाँ से एक फाइल में यहाँ पर कोई भी इमेज यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। बस आपको जैसे ही आप प्लस पे क्लिक करेंगे ये देखिए आ गया। अब हमें क्या करना है, टिक पे क्लिक कर देना है। और सपोज मुझे इसमें से दो क्वेश्चंस काट के केवल उसकी अलग पीडीएफ बनानी है, बाकी डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, तो बहुत ही आसानी से आप इसको क्या कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे दो आपके क्वेश्चंस क्रॉप कर लिए हैं और जैसे ही आप क्रॉप करके इसको ग्रीन बटन पर नेक्स्ट करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है magic effect, new white effect and grey scale and black and white effect. इस तरह के इफेक्ट लगाकर आप इमेज को और अट्रैक्टिव भी कर सकते हैं। देखिए अभी काफ़ी धुंधली इमेज थी, लेकिन मुझे वाइट चाहिए, थोड़ा सा कंटेंट साफ दिखाई दे, तो यहाँ पे हम लोग अगर वाइट इफेक्ट लगा लेते हैं तो ये देखिए काफ़ी अच्छी पीडीएफ यहाँ पर इसकी बन जाएगी। और इसके बाद हम लोग इसको डन करेंगे और आपकी पीडीएफ तैयार है। उसके बाद आपको क्या करना है, ओके कर देना है और यहाँ पर शेयर ऑप्शन आता है, शेयर एज पीडीएफ करेंगे और किसी भी को आप व्हाट्सएप के माध्यम से, ब्लूटूथ के माध्यम से, किसी माध्यम से आप फाइल को सेंड कर सकते हैं। और सपोज अगर आप कोई डायरेक्ट पीडीएफ बनाना चाह रहे हैं, केवल आपको दस सेकंड लगेगा। करना क्या है, बस केवल क्लिक करना है और जो भी इमेज आपके सामने रखी हो उसको आपको क्लिक कर लेनी है। सपोज मुझे वायरलेस राउटर वाली इमेज का पीडीएफ चाहिए था, तो वायरलेस राउटर वाले इमेज को मैंने क्लिक किया और देख सकते हैं जैसे ही क्लिक करेंगे वो इमेज आ गई। प्रोसेस पे क्लिक करेंगे, ये देखिए आ गया। इमेज को हम लोग तुरंत क्रॉप कर लेंगे अकॉर्डिंग टू our requirement और जो भी हमें पोर्शन चाहिए उसको हम लोग सेलेक्ट करके और ओके कर देंगे, आपके सामने वो आ जाएगा।
बहुत ही easy method है, इससे आप बहुत आसानी से क्या कर सकते हैं, किसी भी image को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। वही इफेक्ट हम जो लगाना चाहते हैं वो भी आप लगा सकते हैं, मैजिक मैजिक वॉन्ड या ग्रे स्केल या ब्लैक एंड वाइट, और आपको ओके कर देना है और आपके सामने इमेज पीडीएफ बनकर तैयार है। केवल आपको शेयर पे क्लिक करना है, शेयर एज पीडीएफ पे क्लिक कर देना है और आपके पीडीएफ के थ्रू फाइल सेंड हो जाएगी। तो ये बहुत ही easy method था कागज़ स्कैनर के थ्रू किसी भी image को पीडीएफ बनाने का। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो एक बार आप करके देखिएगा, और ये बहुत ही easy method है। और वीडियो मेरा अच्छा लगे तो इसको एक बार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.